हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं You Like Electronics. और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको car Stereo के बारे में बताएंगे। तो दोस्तों मेरे चैनल पे कुछ car Stereo के ऊपर वीडियो है, तो उसी वीडियो के ऊपर कमेंट है बहुत ऐसे आते हैं कि इस car Stereo को हम डायरेक्ट लाइन से कैसे चला सकते हैं, मतलब डायरेक्ट 220 वोल्ट से कैसे चला सकते हैं। अगर आप इसको 220 वोल्ट AC से चलाना चाहते हैं तब आपको या तो किसी SMPS या तो एडेप्टर या किसी ट्रांसफार्मर की ज़रूरत होगी। ये 12 वोल्ट से चलता है और एम्पियर इसमें 10 एम्पियर से ज़्यादा चाहिए, ठीक है। अगर मान के चलते यहाँ पे हमारे पास एक एडेप्टर है जो 12 वोल्ट डीसी है और 1 एम्पियर है, तो ये तो इसमें चालू हो जाएगा। मतलब ये आप जब ही जैसे ही आवाज़ इसको बढ़ाओगे तो आपका जो स्पीकर होगा वो बंद हो जाएगा। बंद क्यों होगा? क्योंकि यहाँ पे इसका एम्पियर कम है, ठीक है। और इसको चाहिए एम्पियर लगभग 10 एम्पियर से ज़्यादा चाहिए। अगर आप इसको 20 भी एम्पियर दोगे तो ये चलेगा, 20 30 40 जितना भी एम्पियर दोगे, 150 एम्पियर, 200 एम्पियर, 250 एम्पियर, फिर भी ये चलेगा। मतलब 12 वोल्ट होना चाहिए, ठीक है। अगर 12 वोल्ट से ज़्यादा अगर रहेगा तो वो एम्पियर भी ज़्यादा रहेगा, तो ये ख़राब होने का चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। अगर 12 वोल्ट होता है तो 10 एम्पियर से ज़्यादा अगर रहेगा तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन क्यों नहीं फ़र्क पड़ेगा, इसके लिए मैं आपको अलग से एक वीडियो बनाऊंगा जिससे आप अच्छे से समझ सकते हो। तो चलिए यहाँ पे इसको चलाने के लिए यहाँ पे मेरे पास एक SMPS है जो कि इसको चलाने के लिए car Stereo को सबसे अच्छा ये SMPS मैं यूज करता हूँ। उसके लिए यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों कि यहाँ पे ये इसका मॉडल नंबर लिखा हुआ है कुछ ऊपर, और इनपुट में है अगर ये 110 वोल्ट से लेकर 240 वोल्ट तक आप इसमें अगर AC देते हो तो ये आपका SMPS काम करेगा। और जैसे ही अगर 110 वोल्ट से नीचे होगा तो ये बंद हो जाए, ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा, ठीक है। लेकिन ट्रांसफार्मर में ऐसा नहीं है। अगर आपका अगर 80-90 के आसपास भी वोल्टेज रहेगा तो वो चालू रहेगा, लेकिन आउटपुट हमारा कम देगा। तो यहाँ पे इनपुट में 110 से अगर कम होता है तो ये हमारा काम करना बंद कर देता है। और यहाँ पे आउटपुट में देख रहे हो 12 वोल्ट 10 एम्पियर है, तो ये 10 एम्पियर है तो ये बहुत अच्छा काम कर जाता है। तो अगर आप सोचते हो कि इतना एम्पियर अगर हम इसमें देते हैं तो ये कहीं ख़राब तो नहीं होगा, ऐसा नहीं है दोस्तों कि मान के चलते अगर 44-40 IC, एक IC को अगर हम 2 एम्पियर देते हैं तो यहाँ पे ये 4 चैनल होता है, ठीक है। और वो भी एक चैनल 60 वाट के आसपास में होता है। तो टोटल यहाँ पे हमारा लगभग 240 वाट वाट आउटपुट करता है, तो उसके लिए एम्पियर भी ज़्यादा चाहिए, ठीक है। तो इसको चलाने के लिए यहाँ पे SMPS है जो कि हमारा 10 एम्पियर का है। तो अगर आप इसको डायरेक्ट चलाओगे तो वो आपका ख़राब हो जाएगा, क्योंकि ये हमारा car Stereo हमेशा DC पे काम करता है।
और लाइन पे चलाने के लिए 220 वोल्ट पे चलाने के लिए इसको लिए हम यहाँ पे एक एस एम पी एस का यूज करेंगे या किसी ट्रांसफार्मर का यूज करेंगे। अगर आप ट्रांसफार्मर यूज करना चाहते हो तो वो लगभग इसी टाइप का हो जो 12 वोल्ट और 10 एम्पियर से ज़्यादा हो, ठीक है। तो ट्रांसफार्मर से चला सकते हो और यहाँ पे एस एम पी एस है। तो इसमें होता क्या दोस्तों कि जब हम इसमें 220 वोल्ट सप्लाई देते हैं एसी, तब हमारा यहाँ पे 12 वोल्ट डीसी इसमें जाता है, तब ये हमारा काम करता है। तो यहाँ पे इसका ऑलरेडी इसमें कनेक्शन पीछे से सप्लाई का किया गया है। मैं आपको यहाँ पे इसमें सप्लाई लाकर दिखाता हूँ। तो यहाँ पे हम इसमें 220 वोल्ट सप्लाई देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों कि मैंने इस एस एम पी एस में सप्लाई देने के बाद यहाँ पे एक इंडिकेटर है जो कि इंडिकेट करता है कि इसमें सप्लाई आ चुका है। और उसके बाद हमारा जो Car Stereo है उसमें भी सप्लाई आ चुका है, ठीक है। तो यहाँ से इसको इसके साथ ये यूज करने से आपका जो साउंड क्वालिटी होगा बहुत अच्छा काम करेगा, क्योंकि इसका एम्पियर बहुत ज़्यादा है और इसके लिए ये बिल्कुल परफेक्ट है, ठीक है दोस्तों। तो अगर आपके पास Car Stereo है और आप इसको डायरेक्ट 220 वोल्ट पर चलाना चाहते हो तो आप इसको डायरेक्ट कभी ना जोड़ें। उसके लिए आप किसी ट्रांसफार्मर या एस एम पी एस का यूज करें, क्योंकि ये जो Car Stereo होते हैं इसको डीसी चाहिए ना कि एसी, ठीक है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा कि Car Stereo को सप्लाई किस तरीक़ा से देना है, कितना वोल्ट देना है और कितना एम्पियर देना है, ठीक है। एम्पियर के ऊपर आपका जो साउंड क्वालिटी है वो डिपेंड करता है। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।